नमस्कार, मेरा नाम है ऋतु रतेवाल और आप देख रहे हैं Unacademy Studios - Placebo, India का नंबर वन चैनल है NEET और AIIMS की प्रिपरेशन के लिए। आपको यहाँ पर लाइव क्लासेस मिलेंगी Physics, Chemistry और Biology के लिए। यदि NEET आपका एम है so this channel is for you. मैं आपको Biology लाइव पढ़ाऊंगी रोज़ दो घंटे, शाम को चार से पाँच बजे, और उसके बाद एक घंटे का ब्रेक होगा, then छः से सात बजे। तो ये हमारा छः से सात बजे वाला लेक्चर है। हम ऑलरेडी ह्यूमन फिजियोलॉजी के बहुत सारे चैप्टर्स कर चुके हैं, अगर आपने नहीं देखी तो बैक वीडियोस लगा कर देखिए। अभी जो चैप्टर हम लोग शुरू कर, मतलब शुरू तो क्या बीच में पहुंच चुके हैं, लोकोमोशन एंड मूवमेंट, मसल वाला पार्ट कंप्लीट हो चुका है। आज हम बोन्स वाला पार्ट शुरू कर रहे हैं। यदि आप मेरे साथ पूरा का पूरा सिलेबस पढ़ना चाहते हैं तो आप मुझे प्लस पर ज्वाइन कर सकते हैं। प्लस पर ज्वाइन करने का तरीका मैं आपको बता देती हूँ। आप पहले से ही है, अनअकैडमी के ऐप पे जाएंगे, वहाँ से प्लस पे जाएंगे, प्लस के बाद NEET पे जाएंगे। अनअकैडमी की ऐप डाउनलोड करने का सीधा सा फ़ायदा ये है कि बहुत सारा फ्री कंटेंट भी वहाँ पर पड़ा हुआ है। सो अगर आप फ्री कंटेंट पढ़ना चाहते हैं तो भी आप अनअकैडमी की ऐप तो डाउनलोड कर ही लीजिए। मेडिकल से रिलेटेड, नॉन मेडिकल से रिलेटेड हर चीज़ का फ्री कंटेंट आपको वहाँ मिल जाता है। यदि आप पेड कोर्स पढ़ना चाहते हैं, आप मेरे साथ, और हमारे पास थर्टी एजुकेटर्स, थर्टी से ज़्यादा एजुकेटर्स हैं बेटा इस वक्त NEET की तैयारी जो आपकी करा रहे हैं। सो एक सब्सक्रिप्शन लेने पे वो थर्टी के थर्टी एजुकेटर्स की क्लासेस आपके लिए ओपन हो जाएंगी। आपको करना क्या है, ऐप डाउनलोड करके प्लस पे जाके NEET सेक्शन पे जाना है, वहाँ से पेमेंट ऑप्शंस आएंगे। पेमेंट ऑप्शंस बेटा वन मंथ, थ्री मंथ, सिक्स मंथ आपको मिलेगा, then one year और टू, टू ईयर्स वाला मिलेगा। जो ये थोड़े छोटे प्लान्स हैं बेटे वो थोड़ा सा आपको कॉस्टली पड़ेंगे, ऑफकोर्स ऑफ, ऑफलाइन के कंपैरिजन में नहीं कॉस्टली पड़ेंगे, परंतु उससे भी इकोनॉमिकल और चीप आपको वन ईयर और टू ईयर का प्लान होगा, तो आप उसको प्रेफर करें तो ज़्यादा बेटर है। जो बच्चे ड्रॉपर्स हैं या प्लस टू में हैं अभी, वो वन ईयर वाला प्लान लेंगे। वन ईयर की टोटल कॉस्ट आपको पच्चीस हज़ार रुपया पड़ेगी। मतलब जो क्वालिटी एजुकेशन आप ऑफलाइन सेंटर्स में ढूंढते हैं, जहाँ पे आप एक डेढ़ लाख रुपया फीस पे करते हैं, वो सिर्फ यहाँ पे पच्चीस, और पच्चीस भी नहीं, पच्चीस जैसे आएगा पे मत करना। यहाँ पे एक एंटर रेफरल कोड करके जगह आएगी, वहाँ पे एक कोड दे रही हूँ, वो यूज़ करोगे। Use this code Ritu live. As soon as you will use this code, आपका जो फीस है वो बाईस हज़ार पाँच सौ हो जाएगा। So at twenty two five hundred you will get all my पूरा का पूरा मेरा लेक्चर्स, प्लस उसी तरीके से Physics के लेक्चर्स, उसी तरीके से Chemistry के lectures, plus doubt sessions, plus test series.
सो, ये मैं अपने लेक्चर्स में बार बार बताती रहती हूँ, अगर आप क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर रहे हैं तो NEET क्लियर होना नामुमकिन सी बात है। तो मतलब Physics के हर रोज़ के 50-60 क्वेश्चन, Chemistry के 50-60 क्वेश्चन और बायो के 50-60 क्वेश्चन आपको सॉल्व करने ही करने हैं। और इतना क्वेश्चन बैंक लेने के लिए ये एक बहुत अच्छी जगह है, because यहाँ पे एक्सपर्ट्स रोज़ क्वेश्चंस बना रहे हैं, ट्रेंड चेंज हो रहा है। जो आपकी बुक्स हैं बेटा, काफ़ी पुराना पुराना ट्रेंड वो अगर फॉलो करती हैं तो आप उनको फॉलो मत कीजिए। अनअकैडमी पे हर ट्यूटर एनालाइज कर रहा है कि पेपर 19 का कैसा है और 20 का कैसा आ सकता है, उसी प्रकार से ही आपके लिए टेस्ट सीरीज बनाई जा रही है। यदि आप 2 साल का प्लान लेने में इंटरेस्टेड हैं, यदि आप प्लस वन के स्टूडेंट हैं तो 40,000 आपको 2 साल की फीस है, ये और भी सस्ता पड़ेगा आपको। और इसमें भी आप 40,000 पे नहीं करेंगे, एंटर रेफरल कोड की जगह अपना कोड डालेंगे Ritu live. As soon as you put this code, you will get the total 2 year course in 36,000. उसमें मेरे साल का दो, मेरे जो कोर्स है वो आपको 2 साल का प्लस वन और प्लस टू का अलग से, प्लस आपको और बहुत सारे एजुकेटर्स के Physics, Chemistry और Biology के कोर्सेज मिलेंगे। ऑलरेडी हम लोग जेनेटिक्स पढ़ रहे हैं प्लस कोर्सेज पे, तो जो बेटा अभी ज्वाइन करने की सोच रहे हैं वो कर लें, because genetics first chapter almost खत्म हो चुका है, सेकंड हम लोग शुरू कर रहे हैं। Just a second, just a second, एक मिनट बेटा, जस्ट अभी शुरू कर रहे हैं, वेट, बेटर बेटर। चलो बेटा जी, स्केलेटल सिस्टम शुरू करते हैं। पहले स्केलेटल, ओके मैं तुम्हें हेलो हाय नहीं बोला है, बोल देती हूँ। Hello everybody, Mahtab, Rangrez, Elina, Sheikh Roba, Prerna, Vinod, Himadri, बहुत सारा बच्चे हैं। चलो बेटा जी लेक्चर शुरू करते हैं। स्केलेटल सिस्टम पहली बात क्या है? हमारा तो स्केलेटल सिस्टम हमको दिख नहीं रहा क्योंकि बॉडी के अंदर है। बहुत सारे एनिमल्स ऐसे हैं जिनका स्केलेटल सिस्टम बॉडी से बाहर है, ठीक है। हमारा सिस्टम बोन्स से बना हुआ है, बोन्स के अंदर सेल्स हैं जो कि लिविंग सेल्स हैं, तो हमारा स्केलेटल सिस्टम लिविंग है क्योंकि वो लिविंग सेल्स से बना हुआ है। बहुत सारे एनिमल्स हैं जिनका स्केलेटल सिस्टम डेड है, उसमें लिविंग सेल होता ही नहीं है। सो स्केलेटल सिस्टम की अगर मैं डेफिनेशन लिखना चाहूँ तो क्या होगी?
It is a hardened structure और ग्रुप ऑफ स्ट्रक्चर्स। ये एक हार्डन्ड स्ट्रक्चर है या एक ग्रुप ऑफ स्ट्रक्चर्स है, जैसे मेरी बोन्स का ग्रुप है, है ना। एक्सटर्नल और इंटरनल, बॉडी के अंदर भी हो सकता है, बॉडी के बाहर भी हो सकता है। एक्सटर्नल और इंटरनल, लिविंग और डेड, जिंदा भी हो सकता है, डेड भी हो सकता है। Which provides, और इसका काम क्या है? Support and protection, protection to the body. इसका मीनिंग क्या है, ध्यान से देखो। एक ऐसा स्ट्रक्चर या एक ग्रुप ऑफ स्ट्रक्चर्स जो आपकी बॉडी को सपोर्ट कर रहा है, आपकी बॉडी को सीधा खड़े होने में बोन्स का पूरा पूरा हाथ है और आपकी बॉडी को प्रोटेक्ट भी कर रहा है। आपके इंटरनल ऑर्गन्स बोन्स के अंदर छुपे हुए हैं तो वो इंटरनल ऑर्गन प्रोटेक्ट हो रहे हैं। जैसे किडनी जो है वो ऐसे ऊपर रिब्स आई हुई हैं, उसके अंदर किडनी छुपी हुई है, ठीक है, तो वो आपके इंटरनल ऑर्गन्स को प्रोटेक्ट कर रहा है। सपोर्टिव फंक्शन रहेगा इसका, प्रोटेक्टिव फंक्शन रहेगा। दूसरा, ये बॉडी के बाहर भी हो सकता है, बॉडी के अंदर भी हो सकता है। हमारा कौन सा है? क्या तुम्हें अपनी बोन्स बाहर नजर आती हैं? नहीं नजर आती। That means हमारा एक्सटर्नल स्ट्रक्चर नहीं है, इंटरनल स्ट्रक्चर है। लेकिन कुछ ऑर्गेनिजम्स में एक्सटर्नल स्ट्रक्चर होता है, जैसे कि, अ, कॉकरोच लो, कॉकरोच की बॉडी में बोन्स नहीं होती, लेकिन कॉकरोच हार्ड होता है। क्यों? क्योंकि कॉकरोच के बाहर, बॉडी के बाहर, अ, एक हार्डन्ड स्ट्रक्चर होता है जिसको उसका एक्सटर्नल स्केलेटन कहते हैं, ठीक है। काइटिन का बना हुआ, अ, काइटिन एक केमिकल है, उसका बना हुआ एक्सटर्नल स्केलेटन है कॉकरोच के पास, लेकिन ह्यूमन बींग्स के पास इंटरनल है। Then cockroach की बॉडी पे मान लो ये कॉकरोच है, ये कॉकरोच है, कॉकरोच की बॉडी पे किसका कवर लगा हुआ है? एक ऐसे बाहर की साइड कवर लगा हुआ है, इस कवर को कहते हैं काइटिन। काइटिन का कवर है। That means cockroach का एक्सटर्नल जो, अ, स्केलेटन है वो एक्सटर्नल है। दूसरी बात, ये काइटिन डेड है, काइटिन के अंदर कोई सेल्स नहीं है, लिविंग सेल नहीं है, तो chitin is actually a dead structure.
सो कॉकरोच के पास भी स्केलेटल सिस्टम है, परंतु उसका स्केलेटन एक्सटर्नल है, बॉडी के बाहर लगा हुआ है, और उसका स्केलेटन डेड है क्योंकि काइटिन में कोई लिविंग सेल नहीं है। यही मैं बात करूं हमारे मदन लाल की, मदन लाल को तो तुम जानते ही हो। इसका स्केलेटल सिस्टम बॉडी के अंदर है क्योंकि इसकी बोन्स आपको नजर नहीं आती, इसकी बोन्स सारी बॉडी के अंदर है, इंटरनल स्केलेटन है और उसकी बोन्स सेल से बनी हुई है, जिंदा सेल है हमारी बोन के अंदर, तो हमारी बोन्स एक्चुअली जिंदा है। So we have a internal and live skeleton. समझ में आया है बेटा? आगे चलूं? हाँ जी, अपनी ही बातें करोगे या ध्यान से सुनोगे बेटा जी? You understand? Can I move forward? Skeleton का मतलब समझ में आ गया है? Thank you Tejpal. आगे चलो। हमारा स्केलेटन बॉडी के अंदर है, पहली बात ये जान लो, इंटरनल है और लाइव है, हमारा स्केलेटन जिंदा है। मैं तुम्हें बोन का स्ट्रक्चर समझा देती हूँ तो तुम्हें ज्यादा समझ में आएगा लाइव कैसे है। ह्यूमन बोन बना रही हूँ बेटा, ऐसे दिखती है जो कार्टून्स में जो डॉगीज हड्डियां लेके घूमते हैं, कुछ ऐसी दिखती है। ह्यूमन बोन अंदर से खाली होती है बेटा, यहां से एक कैविटी होती है इसके अंदर, ठीक है, कैविटी खाली है और यहाँ पे पूरा बोन टिश्यू है, यहाँ पे पूरा बोन टिश्यू है। बोन टिश्यू किस कलर में बनाया जाए तुम बताओ? ग्रे कलर में बना दूं? ये पूरा बोन टिश्यू है, ये पूरा बोन टिश्यू है। अब तुम्हें जान के हैरानी होगी कि ओ इन बोन टिश्यूज के अंदर जिंदा सेल्स पड़े हुए हैं। यहां पे सेल्स हैं बेटा, there are cells in the bone tissue. आपको लगता है आपकी बोन कैल्शियम की बनी हुई है, ये बिल्कुल बात सही है। यहां पे जो चीज पड़ी हुई है, ये जो सारी चीज है, this is calcium, mostly calcium phosphate.
मोस्टली आपकी बोन में कैल्शियम फॉस्फेट है, लेकिन उस कैल्शियम फॉस्फेट के अंदर अंदर बोन के सेल्स पड़े हुए हैं। ये रहे बोन सेल्स। बोन सेल्स को क्या बोलते हैं? ऑस्टियो। बोन के लिए जो भी वर्ड आएगा, जो भी एक कॉमन वर्ड आएगा, ऑस्टियो वर्ड आएगा। ऑस्टियो साइट, साइट का मतलब सेल, ऑस्टियो का मतलब बोन, ठीक है। तो यहाँ पे पूरा बोन टिश्यू भरा हुआ है। ये जो लंबा सा स्ट्रक्चर है बीच में बेटा, यहां से यहां तक, इसको एपीफाइसिस कहते हैं। बोन का ये जो लंबे वाला पार्ट है इसको एपीफाइसिस कहते हैं। बोन का ये जो मोटे वाला पार्ट है ना, ये वाला ऊपर वाला पार्ट, ये वाला, इसका एक बहुत ही अजीब सा नाम है। इसे I am I am sorry, मैं इसको चेंज करना चाहती हूँ, ये मैंने गलती से लिख दिया है, I am sorry. इसे डायफाइसिस कहते हैं बेटा, गलती से एपीफाइसिस लिख दिया था, वेट, अभी सही है। इसे डायाफाइसिस कहते हैं। ऊपर वाले पार्ट को जो ऊपर की साइड लगा हुआ है इसे एपीफाइसिस कहते हैं, ठीक है। तो मतलब इतना पार्ट एपीफाइसिस है। एपीफाइसिस इधर भी होगा, ये भी एपीफाइसिस है, समझ में आया? एपीफाइसिस और डायाफाइसिस के बीच का पार्ट, ये वाला पार्ट जो मैं ग्रीन में बना रही हूं, इसको मेटाफाइसिस कहते हैं। अभी तुम इस स्ट्रक्चर की इंपॉर्टेंस नहीं समझ रहे हो, लेकिन बोन का स्ट्रक्चर जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तुम्हारे लिए, क्योंकि जो टिश्यूज़ पढ़ाऊंगी ना, एनिमल टिश्यू, उसमें ये स्ट्रक्चर पढ़ना है हमें, अभी से जान लो, क्योंकि बोन्स इंपॉर्टेंट पार्ट है, बेसिक है ह्यूमन फिजियोलॉजी का। इस ग्रीन वाले पार्ट को मेटाफाइसिस कहते हैं, ठीक है। डायफाइसिस, मेटाफाइसिस, एपीफाइसिस। एपीफाइसिस की जो बोन है वो सॉलिड नहीं है, उस बोन के अंदर छेद हैं, सो ऐसी बोन को मैं पोरस बोन कहती हूं। यहां की जो बोन है it is not solid, so ये ऐसे ऐसे करके छेद है बेटा यहाँ पे, जैसे ये बोन है मान लो, देख रहे हो कैसे बना रही हूं, bone has holes, small small pores.
Something like this. यहां वाली बोन में पोर्स नहीं है, देखो डायफाइसिस की बोन में पोर नहीं है, ये बिल्कुल प्लेन है। यहां पे पोर्स हैं और पोर्स बहुत ही अच्छी बात है, इसको पोरस बोन कहते हैं, ठीक है। इन पोर्स में क्या भरा हुआ है? इन पोर्स में तुम्हारा रेड बोन मैरो भरा हुआ है बेटा। ये रेड कलर में क्या बना रही हूं, हालांकि रेड बोन मैरो, चलो लिख लो लिख लो। What is this? This is red bone marrow. मतलब कि बोन से ही तुम्हारे रेड बोन मैरो, तुम्हें पता है ना कितनी इंपॉर्टेंट चीज है, तुम्हारी सारे ब्लड के सेल्स रेड बोन मैरो से बनते हैं। That means the source of RBC, WBC as well as platelet is simply red bone marrow, which is stored in epiphysis of bone. I hope this is very clear. Similarly here also, यहाँ पे भी रेड बोन मैरो भरा हुआ होगा, पर मैं बना नहीं रही हूँ। अब ये जो बीच की खाली कैविटी है, इसको क्या कहते हैं बेटा? Medullary cavity. Medullary cavity, तो क्या ये खाली है? क्या इसमें एयर भरी हुई है? इसकी बांसुरी बना लूं मैं? ऐसा नहीं होता, इसके अंदर एक और टिश्यू भरा होता है। There is another tissue in this cavity which is called yellow bone marrow, and yellow bone marrow has nothing to do with blood cells. लिख दूं, मेडुलरी कैविटी में येलो बोन मैरो भरा हुआ है, और इसको ये कभी भी ब्लड सेल के प्रोडक्शन में काम नहीं आएगा। Red bone marrow is related to blood cells, never yellow bone marrow. Yellow bone marrow is simply बहुत सारा एडिपोज टिश्यू, एडिपोज टिश्यू मतलब फैट, फैट का घर होता है ये। It has lot of lot of adipose tissue. Adipose tissue क्या है? Fatty substance. अगर तुम्हें बोन का स्ट्रक्चर समझ में आ गया है तो मैं तुम्हें अब फंक्शन ऑफ स्केलेटल सिस्टम बहुत इजीली करा पाऊंगी। क्या तुमने ये नोट कर लिया है बेटा? Thank you Shivam Rai.
हाँ बिल्कुल, रोशन पटेल को याद है मेरा एक लेक्चर, मैंने ये कहा था उस लेक्चर में, जो बच्चे नए हैं ध्यान से सुनेंगे। वैसे तो red bone marrow blood cells को बनाता है, पर मान लो भगवान ना करे किसी बंदे का एक्सीडेंट हो गया, अब बहुत ब्लड लॉस हो गया, अब बहुत जल्दी जल्दी ब्लड बनाना है, अब रेड बोन मैरो ब्लड नहीं बना पा रहा इतनी जल्दी, तो क्या होगा, ये येलो बोन मैरो धीरे धीरे रेड बोन मैरो में कन्वर्ट हो जाएगा उस इमरजेंसी सिचुएशन में। So yellow bone marrow is a reserve tissue, it can convert into red bone marrow during emergency. मैं इसका रिप्लाई कर चुकी हूँ मेहताब बेटा। देखो मेहताब, जो तुम्हारा क्वेश्चन है पहले तो टॉपिक से रिलेटेड नहीं है, लेकिन तुम बहुत बार पूछ चुकी हो इसलिए बता देती हूँ। अलग अलग विटामिन्स अलग अलग जगह पे एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करते हैं, ठीक है। विटामिन ई और ए फैट सॉल्युबल विटामिन्स है। मेहताब तुम्हारे क्वेश्चन का आंसर कर रही हूँ। फैट सॉल्युबल विटामिन्स जनरली जहाँ पे लिपिड्स होंगे वहां पे एंटीऑक्सीडेंट का काम करेंगे, मतलब सेल मेम्ब्रेन के अंदर काम करेंगे एंटीऑक्सीडेंट का। विटामिन अगर सी की बात करूं तो वो वाटर सॉल्युबल है, तो वो या तो साइटोप्लाज्म में या इंटरस्टिशियल फ्लूइड में काम करेगा एंटीऑक्सीडेंट का। तो साइट से फर्क पड़ता है कि एंटीऑक्सीडेंट का एक्शन का किसका आएगा। चलो आगे बता रही हूँ। हाँ जी हाँ जी, हर्ष बिल्कुल सही कह रहा है। हर्ष कह रहा है बर्ड्स की जो बोन्स होती हैं वो अंदर से खाली होती हैं, बिल्कुल सही कह रहे हो। बर्ड्स का ये जो मेडुलरी कैविटी है ये टोटली खाली होता है, इसमें येलो बोन मैरो नहीं भरा होता। इससे बर्ड का स्केलेटन लाइट हो जाता है, बर्ड को उड़ने में आसानी हो जाती है। न्यूमैटिक बोन्स कहते हैं ऐसी बोन्स को। सही कह रहे हो हर्ष तुम। बना लिया तो अब मैं फंक्शंस ऑफ स्केलेटल सिस्टम बहुत इजीली समझा सकती हूँ। पहला function maintenance of posture, obvious सी बात है। तुम्हारी जो सुंदर काया है वो स्केलेटन के ऊपर चढ़ी हुई मसल्स की वजह से है। तो ना होता स्केलेटन तो मसल्स बेचारी क्या कर लेती, एक आलू की बोरी में, बोरी में बांध के मसल्स को बंद कर देते तुम, है ना। तो आपका जो ब्यूटीफुल पोस्चर है that is because of bones as well as muscles, क्योंकि मसल्स पार्शियली कॉन्ट्रैक्टेड रहती हैं इसलिए आपका पोस्चर बनता है, और बोन्स का भी पूरा पूरा हाथ है आपका पोस्चर बनाने में। दूसरा प्रोटेक्टिव फंक्शन, ऑब्वियस सी बात है, ये रहा तुम्हारी रिब केज।
रिब केज है, रिब केज के अंदर तुम्हारे लंग्स हैं, तो क्या रिब्स की वजह से लंग्स प्रोटेक्ट हो रहे हैं? बिल्कुल हो रहे हैं। Then ये रहा तुम्हारी और भी रिब्स, ये लो, इन रिब्स के नीचे तुम्हारी किडनियां छुपी हुई हैं यहाँ पे, तो क्या तुम्हारी किडनियां प्रोटेक्ट हो रही हैं? बिल्कुल हो रहा है। क्या तुम्हारा हार्ट प्रोटेक्ट हो रहा है? बिल्कुल हो रहा है। So skeletal system soft body organs को प्रोटेक्ट करता है, प्रोटेक्ट्स सॉफ्ट बॉडी। क्या ये बिल्कुल सही बात है? अगली बात देखो, अभी अभी इससे क्या सीखा हमने, इस डायग्राम से क्या सीखा हमने? बोन की वजह से, बोन के अंदर रेड बोन मैरो है, that means red bone marrow इसका पार्ट है, बोन का पार्ट है। मतलब कि जितना ब्लड सेल का प्रोडक्शन हो रहा है वो बोन के एक पार्ट में हो रहा है, तो मतलब ये भी बोन का फंक्शन है। दूसरा, यहाँ पे फैट टिश्यू जमा हो रहा है, तो क्या फैट टिश्यू स्टोर करना भी बोन का फंक्शन होगा? बिल्कुल होगा। तीसरी बहुत इंपॉर्टेंट बात, बॉडी का 99% कैल्शियम यहाँ पे स्टोर्ड है बोन में, ये रहा, ये रहा। 99% of the calcium of the body is stored in your bones. तो क्या मैं ये पॉइंट लिखूंगी तो तुम बुरा तो नहीं मानोगे? Storage of fats and minerals like calcium and phosphate. Calcium और फॉस्फेट का स्टोर हाउस है। 99% of calcium of your body is stored there. Then lot of fat is being stored. Then क्या लिख सकती हूँ मैं? Red bone marrow, red bone marrow is found in bones and is responsible for blood cell production. Logical point है। अगर कोई बच्चा स्कूल में जाने वाला है तो ये नहीं लिखेगा bone produces blood cells, madam number नहीं देगी, लिखेगा बोन के अंदर रेड बोन मैरो होता है वो प्रोड्यूस करता है ब्लड सेल्स, तो नंबर मिल जाएंगे। अगली बात, क्या सीखा तुमने आज तक जिंदगी में मेरे साथ? बोन्स के ऊपर मसल लगी होती है और मसल कॉन्ट्रैक्शन की वजह से बोन हिलती है, और बोन हिलती है तो मूवमेंट आती है। यही सीखा है। That means muscles and bones both have a role to play in movement. So लिख दूं play role in body movement. किसी को कोई परेशानी हो, तकलीफ हो, दिक्कत हो इन पॉइंट्स से तो मुझे बताएंगे, इनको नोट डाउन करो। हम्म देखो बेटा, हाँ एक बच्चे का क्वेश्चन है, क्या यही कैल्शियम जो बोन के अंदर, ये लिख लिया ना तुमने सारा पॉइंट, I hope तुमने नोट डाउन कर लिया है या स्क्रीनशॉट ले लिया है। बच्चा पूछ रहा है कि क्या यही कैल्शियम आगे बोन्स की, मसल्स की हेल्प करेगा कॉन्ट्रैक्शन के लिए? देखो बेटा, ऐसा होता है बॉडी में जब भी कहीं पे भी कैल्शियम कम होगा, ठीक है, ब्लड में देखो बेसिकली मसल सेल्स सबका कैल्शियम सोर्स बेसिकली ब्लड है, ब्लड से ही चीजें आप लेते हो। अगर ब्लड में कैल्शियम कम हो गया तो ब्लड को कैल्शियम बोन्स से जाएगा। तो मतलब कि ये एक अलार्मिंग घंटी भी है कि यदि तुम खाने में कैल्शियम सही से नहीं खा रहे हो तो आपकी बॉडी बोन से कैल्शियम निकालने लगती है अपनी रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए, तो आपकी बोन्स वीक हो जाती हैं। तो बिल्कुल सही बात है, अगर मसल के पास कैल्शियम नहीं हुआ, मसल के सार्कोप्लाज्मिक में इनफ कैल्शियम नहीं हुआ, तो मसल ब्लड से लेगी और ब्लड के पास कहाँ से आएगा? या तो आप डाइट में खा लो कैल्शियम या यहाँ से निकल निकल के आएगा। कैल्शियम क्यों निकलता है बोन में से? एक हार्मोन के इन्फ्लुएंस में निकलता है। कौन सा हार्मोन है जो बोन्स में से कैल्शियम को तोड़ तोड़ के ब्लड में डालता है? क्या तुम गेस करना चाहते हो? क्या तुम गेस करना चाहते हो? बोलो, कौन सा हार्मोन है जो, which hormone act on the blood, sorry act on the bone so that bone का कैल्शियम निकल जाए? बोलो। विशाखा पाल बिल्कुल सही कह रही है। पैराथॉर्मोन का नाम सुना है, कुछ बच्चों ने सुना होगा।
पैराथॉर्मोन। नहीं सुना तो कोई बात नहीं, पैराथायरॉयड हार्मोन का नाम सुना है, पैराथायरॉयड ग्लैंड से निकलता है, कोई बात नहीं, नहीं सुना तो करेंगे हार्मोन वाले में। जैसे ही ब्लड का कैल्शियम कम होता है, पैराथॉर्मोन निकल के ब्लड इस पे बोन पे एक्ट करने लगता है और यहाँ से कैल्शियम रिलीज करा देता है और ये कैल्शियम ब्लड में चला जाता है। ठीक है, चलो आगे चलेंगे। क्या क्या सीखा मैंने, सिखाया मैंने अभी तक? मैंने ये कहा कि स्केलेटल सिस्टम इंटरनल भी हो सकता है और एक्सटर्नल भी, और यदि जैसे हमारे में इंटरनल है तो मतलब स्केलेटल सिस्टम डेड भी हो सकता है और लिविंग भी। जैसे हमारा वाला इंटरनल है और लिविंग है क्योंकि हमारे पास लिविंग सेल पड़े हैं, फंक्शन समझ में आ गया, बोन का स्ट्रक्चर समझ में आ गया। अब चलो एक्चुअल स्केलेटल सिस्टम पे, ह्यूमन स्केलेटन कैसा दिखता है, आओ बच्चों मैं तुम्हें बताऊं। ये रहा मेरा ह्यूमन स्केलेटन। ये क्या है? ये है मेरा स्कल। स्कल के नीचे लगी होती है वर्टिब्रल कॉलम। यहाँ पे ये मैं बताऊंगी क्या क्या बना रही हूं, डरने की जरूरत नहीं है। कुछ ऐसा देखते हो तुम मूवीज में स्केलेटल सिस्टम। हमारी बॉडी का स्केलेटल सिस्टम का कुछ मेजर पार्ट्स मैं तुम्हें बता देती हूँ, जिससे मेरा मुंह और मेरा सिर बना हुआ है, इसको स्कल कहते हैं। ये एक एक पार्ट करके बता रही हूँ, सुनो ध्यान से। ये जो लंबी सी रॉड नीचे तक आ रही है, ये एक्चुअली में मेरी बैकबोन है। इसको बैकबोन या वर्टिब्रल कॉलम कहते हैं।
ठीक है, ये स्कल हो गया, ये वर्टिब्रल कॉलम हो गया। वर्टिब्रल कॉलम के जस्ट सामने एक बोन पड़ी होती है जिसे मैं एक अलग कलर में बना रही हूं। सेंटर के चेस्ट, चेस्ट के सेंटर में एक बोन पड़ी होती है, इसे स्टर्नम कहते हैं बच्चों। वर्टिब्रल कॉलम और स्टर्नम से जुड़ी हुई कुछ बोन्स होती हैं, ये वाली जो पीछे वर्टिब्रल कॉलम से जुड़ी होती है, आगे जाके स्टर्नम से जुड़ जाती हैं, ऐसे ऐसे ऐसे, इन्हें रिब्स कहते हैं। ठीक है, then ये चीजें तो हमारे सेंटर में आ गई। अगर एक बंदा तुम्हारे सामने सीधा खड़ा हो जाए तो सेंटर में क्या क्या चीजें आ गई? स्कल आ गया, स्कल के नीचे वर्टिब्रल कॉलम आ गया, वर्टिब्रल कॉलम के आगे स्टर्नम आ गया, उसमें रिब्स आ गई। तो तुम्हारी बॉडी का जो स्केलेटन है वो कुछ आगे आगे लिख के बताती हूँ, यही लिख के बताना पड़ेगा। तुम्हारी बॉडी का जो स्केलेटन है वो दो पार्ट्स में बांट दिया है। कौन कौन से दो पार्ट्स में बांटा है? एक्सियल स्केलेटन और अपेंडिकुलर स्केलेटन। देखो ये किस प्रकार से बांटा है, मेरी बात ध्यान से सुनोगे तो बहुत इजीली समझ में आएगा। ये मदन लाल का स्केलेटन है, मदन लाल की बोन्स बोन्स मैंने उतार दी, मदन लाल अंदर से ऐसा दिखता है और उसके बीच में एक रॉड डाल देते हैं मदन लाल के सेंटर से, ये लो, ठीक है। इस रॉड को जो जो बोन्स टच करती हैं वो बिल्कुल मेरे सेंटर में बोन्स आती हैं, है ना। तो जो बोन्स सेंटर में आती हैं उनको एक्सियल बोन्स कहते हैं। ये बॉडी एक्सिस है, एक्सिस का मतलब होता है एक स्ट्रेट लाइन, ये बॉडी की एक्सिस है। इस एक्सिस को टच करने वाली बोन्स एक्सियल स्केलेटन में आती हैं। तो अगर मैं एक्सियल स्केलेटन की बोन्स बोलूं तो सेंटर में बोन कौन कौन सी आई थी अभी अभी देखो, स्कल आया था, सेंटर में स्कल आया था, फिर सेंटर में वर्टिब्रल कॉलम आया था, एक्सिस, बॉडी एक्सिस के पास जो टच हो रही है, वर्टिब्रल कॉलम आया था, then क्या आया था, स्टर्नम आई थी और रिब्स आई थी।
चार चीजें लिखी हैं डायग्राम में, देखते हैं पीछे। स्कल आया था, अलग कलर से बना लेती हूँ इन चीजों को, जो सेंटर में आ रही हैं चीजें ब्लू से बना लेती हूँ। जो सेंटर एक्सिस को टच कर रही हैं, स्कल टच कर रहा है, वर्टिब्रल कॉलम टच कर रहा है, ये वर्टिब्रल कॉलम है सेंटर में, यहाँ पे स्टर्नम है वो टच कर रही है और रिब्स टच कर रही है। तो जो सेंट्रल एक्सिस को बोन्स टच करेंगी उसको एक्सियल स्केलेटन कहते हैं। एक्सियल स्केलेटन में चार चीजें आ गई, वन टू थ्री एंड फोर। जो साइड में चीजें बच गई उनको अपेंडिकुलर स्केलेटन बोलते हैं। अपेंडिकुलर वर्ड कहां से आया? देखो एक्सियल तो तुम्हें पता चल गया वर्ड कहां से आया, अपेंडिकुलर वर्ड कहां से आया? अपेंडेजेस से। अपेंडेज का मतलब क्या होता है? अपेंडेज का मतलब होता है कोई भी बॉडी से निकलने वाली प्रोजेक्शन को अपेंडेज कहते हैं। जनरली हाथों पैरों को अपेंडेज कहते हैं। तो अपेंडिकुलर स्केलेटन में मेरी दोनों बाजुएं आ जाएंगी और मेरी लेग्स आ जाएंगी, ठीक है। सो अपेंडिकुलर स्केलेटन में एक चीज तो पहले लिख देती हूँ, लेग्स, आर्म्स, और ध्यान से देखना अभी, मेरे एक्सियल स्केलेटन को और बाजुओं को जोड़ने के लिए कुछ तो होना चाहिए। मेरी बाजुएं आके कहाँ जुड़ेंगी, मेरी लेग्स की बोन आके कहाँ जुड़ेंगी? तो इनको जोड़ने के लिए कुछ स्पेशल बोन्स होती हैं बच्चों। ये बोन दिख रही है, it is specially कि आपकी जो आर्म की बोन है यहां से जुड़ सके। ये बोन दिख रही है, ये आर्म की बोन जुड़ सके। ये ऐसी बोन्स हैं जो एक साइड पे आपकी बाजू से जुड़ी हुई है और दूसरी साइड पे एक्सियल स्केलेटन से जुड़ी हुई है। सिमिलरली ये नीचे वाली बोन्स देखो, ये वाली और ये वाली, ये ऐसी बोन्स हैं जो एक साइड से आपकी लेग की बोन से जुड़ी हुई है और दूसरी साइड से आपके एक्सियल स्केलेटन से जुड़ी हुई है। तो मतलब ऐसी कुछ बोन्स होती हैं जो आपकी बाजुओं को और लेग्स को आपके एक्सियल स्केलेटन से जोड़ती हैं। एक साइड से वो एक्सियल स्केलेटन से जुड़ी हुई है और दूसरी साइड से बाजुओं से जुड़ी हुई हैं। इन बोन्स को कहते हैं गर्डल। क्या बोला मैंने? गर्डल। जो ये वाला गर्डल है जो कि बाजुओं को जोड़ता है, एक्सियल स्केलेटन से जुड़ता है यहाँ से और इधर से बाजुओं से जुड़ता है, इसको बोलते हैं पेक्टोरल गर्डल। और जो नीचे वाला गर्डल है इसको बोलते हैं ना पेल्विक रीजन, नीचे वाला पेल्विक रीजन होता है ना, तो इसको बोलते हैं पेल्विक गर्डल। दो गर्डल आ जाते हैं और दोनों गर्डल भी अपेंडिकुलर स्केलेटन का ही पार्ट है। लिख लूं, अपेंडिकुलर स्केलेटन में एक तो ये चीज आ गई, दूसरी चीज आ गई गर्डल।
इतनी बात समझ में आई है, ये वाली, ये वाली और ये वाली। एक बच्चा जिसका नाम है आपका अपना लल्ला, वो मुझसे कह रहा है speak in English because I do not know Hindi. Okay, आगे चलूं बेटा, आगे चलूं, बड़े मजे आएंगे बोन्स पढ़ने में। ये कुछ ज़्यादा फनी बन गए हैं, I know they look like woman skirt, but मैं गर्डल बनाने की कोशिश कर रही हूँ। Thank you doctor J. Now मुझे लर्न क्या क्या करना है, अभी तक जो मैंने बताई है, अभी तक नहीं उससे आगे बता रही हूँ क्या लर्न करना है। पहली बात तो ह्यूमन स्केलेटल सिस्टम में क्या क्या आता है, प्लीज ध्यान रखेंगे बेटा। ह्यूमन स्केलेटल सिस्टम सिर्फ बोन से नहीं बना हुआ है, तुम्हारी एनसीईआरटी कहती है human skeletal system is made of bone and cartilage. So यदि ऑप्शन आएगा human skeletal system is formed of bone, cartilage, muscle, both one and two, तो आंसर बोथ वन एंड टू है, बोन एंड कार्टिलेज लिख रही हूं यहां पर। ये बात हमें याद रखनी है लल्ला। दूसरी बात, पूरे के पूरी बॉडी में कितने बोन्स हैं? We have total of 206 bones, 206 bones हैं, ये बात भी लिख रही हूँ। Total 206 bones in human body. Please take a screenshot, मुझे आगे जाना है। वहीद का क्वेश्चन है, AIIMS एग्जाम के लिए एनसीईआरटी काफ़ी है क्या? बेटा देखो, AIIMS का आज ही मैं बैठ के एनालिसिस कर रही थी कि किस प्रकार के क्वेश्चंस आ रहे हैं। AIIMS में ज़्यादातर एनसीईआरटी का क्वेश्चन आ रहा है बेटा, AIIMS में ज़्यादातर एनसीईआरटी के डायग्रामेटिक क्वेश्चन आ रहा है, डायग्राम पूछ डाल के पूछ रहा है, बताओ इसके बारे में कुछ क्वेश्चन पूछ लेता है। सो AIIMS के लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगी अभी के लिए एनसीईआरटी प्लस आप एक बुक खरीद लो, जो भी बच्चे ने नहीं खरीदा है, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर करके एक बुक आती है, ये एनसीईआरटी की ही बुक है, मतलब सीबीएसई की ही बुक है। उसमें बहुत सारा क्वेश्चन रहता है, वो क्वेश्चंस आपको एक बार देख कर जाने हैं। सो, अभी के लिए दो बुक्स रखो, और कुछ अच्छी बुक्स मैं रिसर्च कर रही हूँ, और कौन सी बेटर बुक्स हैं I will refer them to you. Sound problem is there? नहीं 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 Aisha, muscle is not a part of skeletal system, it is a part of muscular system. Muscles अलग है, स्केलेटल सिस्टम अलग है। अगली बात मैं क्या बताना चाहती हूँ, ह्यूमन स्केलेटल सिस्टम 206 बोन्स से बनता है, उसमें एक्सियल स्केलेटन होता है और अपेंडिकुलर स्केलेटन होता है। अब ये बताओ, ये जो सेंटर वाली बोन्स हैं, सिर हो गया, हेड, ये स्कल हो गया, रिब्स हो गई, वर्टिब्रल कॉलम हो गया, स्टर्नम हो गया, इसमें ज़्यादा टोटल बोन्स होंगी या बाजुओं में और इनमें गर्डल्स में ज़्यादा बोन होगी? मैं पूछना ये चाहती हूँ, what do you think, axial skeleton में ज़्यादा बोन होगी या अपेंडिकुलर स्केलेटन में ज़्यादा बोन होंगी? तो मतलब 206 बोन्स का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे है, आओ ये सीखते हैं। यहां बना देती हूं बेटा मैं तुम्हारे लिए स्कल। स्कल ये पूरा पार्ट है जो आ, तुम्हारी खोपड़ी होती है ना, जिसमें तुम्हारा ब्रेन स्टोर्ड है, उसको क्रेनियम बोलते हैं। तो स्कल के अंदर एक पार्ट क्रेनियम है बेटा, जो कि ब्रेन को प्रोटेक्ट करने के काम आता है। क्रेनियम आठ बोन्स से बना होता है। अच्छा मैं तुम्हें एक बात बताती हूँ, बहुत फनी बात है। स्कल की टोटल बोन्स 29 होती हैं, ठीक है। उसमें से कुछ बोन्स ब्रेन को प्रोटेक्ट करने के लिए, कुछ बोन्स जो फेस का स्ट्रक्चर बनाती है वो है, उनको फेशियल बोन्स कहते हैं। अब तुम बताओ, भगवान ने ब्रेन को प्रोटेक्ट करने के लिए ज़्यादा बोन बनाई होंगी कि फेस की सुंदरता के लिए ज़्यादा बोन्स बनाई होंगी? मतलब एक तो क्रेनियल बोन्स होती है ब्रेन को प्रोटेक्ट करने के लिए, और इसमें बोन होती है फेशियल बोन्स बोलते हैं उनको। तो क्रेनियल बोन्स एट होती हैं, तो फेशियल बोन्स उससे ज़्यादा होनी चाहिए, कम होनी चाहिए? क्यों भाई, सुंदरता इतनी इंपॉर्टेंट तो है नहीं ना। बिल्कुल सही गेस कर रहे हो, फेशियल बोन्स होती है फोर्टीन।
For God it is much more important for you to be beautiful than to protect your brain. Skull के अंदर क्रेनियम आ गया, फेशियल बोन आ गई, ठीक है। अब कान के अंदर, इधर कान के अंदर this ear they have three three bones each and these bones are also included in your skull, so they are called ear ossicles. Ear ossicles कितनी हो गई? 3 here, 3 here, 6. And ultimately there is a bone which is a very weird bone, क्योंकि it is the only bone which is not attached to any other bone. यहाँ पे एक बोन होती है, उसको हायोइड बोन कहते हैं। सो स्कल के अंदर हायोइड बोन को भी इंक्लूड करते हैं। सिंगल। कितनी बोन्स हो गई बेटा जी? 8 plus 14 22 plus 6 28, 29 bones. Then your ribs are 12 pairs, 12 pair हो गया, that means 24 bones. Then your sternum, okay, sternum is just one, good. Then your vertebral column, vertebral column में 26 बोन्स होती हैं, 26। काउंट करो तो कितना हो गया? 29 plus 1 30, 30 plus 24 और 26 को मिलाती हूँ तो 50 बनता है। 30 plus 20, I am sorry, 30 plus 50, 80 bones. Axial skeleton में 80 बोन्स है। एक्सियल स्केलेटन तो हार गया। अगर एक्सियल में 80 हैं तो अपेंडिकुलर में ज़्यादा होनी चाहिए। अपेंडिकुलर में देखती हूँ, आओ। अपेंडिकुलर में लिम्स होते हैं और गर्डल्स होते हैं। गर्डल्स दो होते हैं, पेक्टोरल जिसके अंदर 4 बोन्स होती हैं, ये मैं तुम्हें डिटेल में कराऊंगी, चिंता मत करो, और पेल्विक जिसके अंदर 2 बोन्स होती हैं। लिम्स में क्या होते हैं? हाथ पैर, आर्म्स एंड लेग्स। हर लेग में और हर आर्म में 30 बोन्स होते हैं। 30 into 2 60 here, 60 here, 60 60 120, 126। ये लो, we have a clear winner, appendicular skeleton, 126 bones. Please note it and wait for a minute.
हाँ जी, this is noted. Did you note this? Note this. Doctor J, मेरे सारे लेक्चर्स अटेंड करने के लिए आप मुझे प्लस पे ज्वाइन कर सकते हो बेटा। ओके, सो बहुत ही छोटी मोटी बात की है हमने, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट बात की है। ईजी बातें हैं but they are important from NEET perspective. 80 bones इधर, 126 बोन्स इधर, टोटल में 206 बोन्स। एक्सियल में कितनी, अपेंडिकुलर में कितनी, ये आना चाहिए तुम्हें। देन ह्यूमन स्केलेटन में बोन और कार्टिलेज होता है दोनों, ये चीज़ आनी चाहिए तुम्हें। देन बोन का स्ट्रक्चर आना चाहिए बेटा जी तुम्हें। देन स्केलेट, अच्छा तुम्हें पता है NEET में एक बार ये क्वेश्चन भी आ गया था, प्लीज टॉक, मतलब स्केलेटल सिस्टम का फंक्शन कौन सा नहीं है, इस पे क्वेश्चन आया था। मैं कराऊंगी तुम्हें क्वेश्चन, बट अगर तुम्हें फंक्शंस पता है तो तुम आसानी से वो वाला फंक्शन पकड़ सकते हो जो कि नहीं है, इनमें से ऑड वन आउट पकड़ लोगे तुम, ठीक है। तो मैं कराऊंगी, NEET में क्वेश्चन आया था ये। एंड देन बस ये वाली बात की थी। प्यारा सा छोटा सा लेक्चर था आज का। लास्ट में मैं तुमसे थोड़ा सा रिक्वेस्ट कर देती हूँ जो मैं हमेशा करती हूँ, अगर तुम्हें मेरा लेक्चर रियली में पसंद आया है तो तुम्हें मुझे भी बताना है कि तुम्हें पसंद आया है, लाइक दिस. ये वीडियो को लाइक करना है बेटा, इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन प्रेस करना है, because I will be making so many good videos for you. And just यही 4 से 5 और 6 से 7 वाले टाइम पे नहीं, मैं वैसे भी तुम्हारे लिए बहुत सारी वीडियोस अपलोड करूंगी, जैसे टाइम टेबल की वीडियोस, देन कौन सी बुक्स पढ़नी चाहिए, एनसीईआरटी को कैसे पढ़ना चाहिए, किसका वेटेज कितना है, वगैरह वगैरह, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। सो अगर आप ये सब्सक्राइब कर लेते हैं तो you will get notifications of all my videos. If you want to join me on plus doctor J, अगर आप मुझसे सारा सिलेबस बहुत जल्दी जल्दी पढ़ना चाहते हैं, अगर आप NEET2020 के लिए सीरियसली तैयार कर रहे हैं, तो आप ये कोड यूज़ कीजिए, रितु लाइव मेंबरशिप लीजिए प्लस की। अमाउंट सुनने में आपको लगता है 22,000, लेकिन जब आप ये अमाउंट, ये जब मेंबरशिप ले लोगे तब आप जानोगे इतना क्वालिटी एजुकेशन के लिए this was a small amount to pay. It will boost your preparation like anything. Okay, and I am going to give you some free classes in plus classes also. Okay, so अभी मेरे को थोड़ा शेड्यूल बना लेने दो प्लस क्लासेस का, जो फ्री क्लासेस का। I will give you some free classes so you know कि प्लस क्लास पे क्लास दिखती कैसे है और कितने मज़े आते हैं वहाँ पढ़ने में। I like it very much, that platform is beautiful. Okay, I will see you next time, I mean tomorrow 4 o'clock, और आगे पढ़ते हैं चैप्टर को। Bye bye.